लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें अल्ट्रा चनल्स को आतेगी जिनके दुश्मनल का होजय सरवनाश सब आद के शोले जैसे है कुल कर्म क करें दिनाश ये राम की धर्दी है यहां पर वाप्तों को हुटा नाश ये आज़ाद बतन है भारत हमाड़ा हम से बता यह बाश ये हर पल हर दम जान लटाए इनका क्या कहना ये कदम कदम पर खाओ जो खाए गुद से ना डरना आते ही जिनके दुश्मनों का हो जाए सर्बनाश सब आके शोले जैसे है गुगर्म का तरे बिनाश बंदर मादरम आते ही जिनके दुश्मनों का हो जाए सर्बनाश सब आके शोले जैसे है गुगर्म का तरे बिनाश बंदर मादरम बंदर मादरम बंदर मादरम बंदर मादरम लग का चार को मिटाना भारत की आपको बचाना इसके लिए है जीना इसके लिए हमरना लब बस लेकर चलना इस डेश का प्रियताराना इसके लिए है जीना इसके लिए हमरना ये सबको देते हैं तिकस ये तो है इस बतन के आस्ट ये तो है इस बतन के आस्ट ये गदर गुमार भगा है इनका है का कहना इस बतना स्टल पर एक फॉर्टी सेवन राइफले मिली है आदी वासियों के बाज ये कहा से आई है इसका जवाब देंगे अप इस घ्रगना के बारे में मुझे सारी जान करें चाहिए जब तक वो पकड़े नहीं जाते सरकार चूप नहीं बैठेगे इस केस को क्राइम ब्रांच को सौंप दिया गया है देखे हमने अपना आद ओपर नहीं उठाया बलकि इस केस के लिए के स्पेशल टीम गठित किये हम उनको पूरी तरह से मदद कर रहे हैं प्लीज काम पूरा हुआ मैं सब संभा लोंगा हमने जो काम सुचा है इसको पूरा करने के लिए एक ही विरस्वामी काफी नहीं होगा हमें इस काम के लिए सो विरस्वामी लगेंगे का अब दाल वैं इस खतम हो गया आगे आने वाले ड्रावी पर गड़ी रोगना है कि आख शोड़े की बातल बस में रखो ठीक है आख बाई अरे रामु शोड़ा की बातल बस में रख दे है है अ कि यह कौन है उद्धर कुन चुपके बैठा हुआ है क्या कर रहे हुआ मारने वाला हो क्या मारने वाले हो सोडा सोडा मारने वाला है इस दो पेग अंदर जाने ठक ठाइक है भाइ तीसरे पांग में कुछ हजीब लगता है तभी किसी की ज़रूरत होती है जोड़ा डाल जोड़ा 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 जादा क्या मतलब सोड़ा से ज्यादा शराब होने पर लिवर खराब हो जाता है भाई मैं उतर जाओंगा तो डालेगा क्या मुश्किल है आप दारू पिये बागर रह सकते हो क्या नहीं रह सकता तो उसी तरह मैं भी बात किया बागर नहीं रह सकता अरे इसे भी दारू बिलाओ यार मुझ बंद करके पड़ा रहेगा अब करता है बीज राष्तर पड़े बागर है अरे हम लोग तो यहां बैटें पदर किसने रख दियो है अधा भाई पुलिस की जीप आदी यह अधा अधा है पेश्चs juшего repergende। इतारा डाले नहीं का मम लोगों प्agarण ले आया हैं पथर तुम लोग ही नहीं हम लोग भी रख सकते हैं ।ुम्हें व सामान किस ने पहुचा है पता नहीं तो तुम्हें इससे नहीं बताओगे Gan hari PayPal पता नहीं पता चल जाएगा पता पता चला पता है सब पता तो राभो या सर कबाल कबाल चल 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 इसो जो है कोरस प्रेज़ाओ इन लोग की जानकारी के मुताबिक इनका बॉस वीरा स्वामी है सर उन लोग को जेंगल मस्तर पहुचाने वाला ज्वाला पेपर का एडिटर चितूर का सर्दार है तिरूपती में वाइशाप होटल्स को छोल कर और भी बहुत सी प्रापरटी है उसके ऐसा तो नहीं रगता क कि निउस्पेपर से कमाया हुआ पैसा है इस केस में कदम बढ़ाने से पहले चितूर में सर्दार से मिलना जरूरी है चितूर में अपना आदमी कौन है वीरवद्द सर्जी उसे खबर कर दो हम लोग आ रहे हैं हुआ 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 है क्या काम है हमें जनकारी चाहिए सर्दार को बुला है बाहर गया है जुबाइब तो न्यूस को अबर गरेंगे वो पता नहीं फोन करो और बाई शेर रहा और शेर से पंगा मतलो चाहिए वाद बता चलेगा रहा है तो एसे नहीं बताओगे ठीक हम खुदी देख लेते हैं अब बहुत कर रहा है तो अब बहुत में गापड़ेगा क्या का आम से फंगा मतलो अब यह सब तुम ठीक नहीं कर रहा है ठीक नहीं कर रहा है वह मैं देख लेगा यह सर्दार को बाग गया है रभू सर अम आने वाले हैं इसके खवर किसको देथी एसाई वेरभद्र को बंदूंता सर सरदार मेरी वजह से तुम बच गए हो वो क्राइम ब्रांच वालों ने आके तुम्हारा तोड़ दिया तुम होते तो तुम्हारा मुझ भी तोड़ देते मुझे मेरा हिस्सा पहुच्चा देना नहीं तो तुम बहुत बड़ी मुसीवत में फस जाओगे समझे मुसीवत म में ऐसा ही वेद्बद्र कहते हैं लेकिन उसे हैदराबाद में ढूनेंगे गहां बुलेट बाश्चा के साथ उसी जान पचान है एते जनकारी हमारे लिए काफी होगी ये केस पहले किसके पास था इंस्पेक्टर करीम सर उनकी हैदराबाद में बहुत अची पहचान है तो करीम के पहचान हमारे बहुत काम आएगी वो तो ठीक है सर लेकिन वह बहुत टेड़ा अदमी है वो चाहे जैसा भी आदमी है लेकिन वह मिले का एक मुसलिम से हाथ मिलाना पसंद करेंगे आप सद्राइबाद आया है उसका नेटवर्क बाबु भाई तक पहला है इस मामले में हमें तुम्हारा कोपरेशन चाहिए कोपरेशन पॉनिश्मेंट इस्टेंड अप गुडबॉड राइम डाउन गुडबॉड इसे कहते हैं कोपरेशन ये तो हमारे डेपार्टमेंट का काम है इसमें हिंदू होना या मुस्लिम होना कोई वाइने नहीं रखता लेकिन अक्सार ऐसा देखा गया है अपने मतलब के वक्त धर्म की बात आई जाती है आप जा सकते हैं प्लीस कमान गैस यट रेड़ी टेक यॉर पोजिशन ये अडिया लेज से कोई हेल्प नहीं मिलेगी हमें खुद मामले को सुल जाना होगा चारों और अपने जासूस फैला दो बोलाइस टैप करो रेस्टरेंट क्लप्स डिस्कोस हर जगा पर रेट डालो इस ग्रूप के हरादने को पकड़ना होगा हमें सर, हॉस्पिटल से आपकी मा का फोन आया था फोन दो हलो ममी फोन क्या था क्या हाँ किया था मैंने सोचो तुम्हें डिस्टरब ना करूँ लेकिन तुम्हारे पिताजी की तवियत खराब हो गई इसलिए फोन किया मैं भी आता हूँ क्या हुआ मामा जी वही सबज में नहीं आ रहा है रोज की तरह आज भी मैंने उन्हें न्यूस पढ़कर सुनाया था बस तरह तारीक और महीना बलता है न्यूस तो वही रहता है रोज वही ब्लास्ट वही मर्डर किसलिए यह सारी टेंशन समझ में नहीं आता इन चार सालों में कभी ऐसा नहीं हुआ कुछ तो कहने की कोशिश कर रहे थे पर कहने ही पाए सिद्धू उनकी तकलीफ देखकर मुझे पैदाश नहीं हुआ कैसे रहने बाले आदमी कैसे हो गए सब ठीक हो रहेगा मां कुछ दर्मे बाली बात नहीं है सर घुड़ीनी सिदार्थ तुमने यह क्या किया मुझे पता है आप जवानों को ज़्यादा जोश होता है पर उसका मतलब यह नहीं कि आप एक S.I. को एरिस्ट कर लें सर बात दर असल यह क्यों बोलो अगर यह पाप लेडिया को पता चली तो आज का मुख्य समाचार होगा 24 गंटे समाचार में दिखाते रहेंगे ऐसा होने सर पहले S.I. को मेरे पास लेकर आओ ओके सर ऐसे ही होगा डीजीपी ने आपको आने को कहा मुझे अच्छी तरह पता था वो मिझे ज़रूर बुलाएगा एक कप कॉफी लेकर आओ मेरे लिए ऐसे घूर के क्या देख रही है पुलिस में है तो क्या हुआ आखे और अधा है चल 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 दी मेरे लिए कॉफी लेकर आओ कॉफी किस लिए गोल्डरिंग लेकर आओ गोल्डरिंग मुझे जमती नहीं है चलते वक्त बाइन शॉप पे रोकना हाँ चल दी अरे ऐसे क्या देख रहे हो लाइफ है तो इंजॉइ करने के लिए अरे तुमारी तरह मैं 24 गंटे की डूटे नहीं कर सकता मैं नौकरी जो करता हूँ ना माल कमाने के लिए मुझे देखो मैं एक मामूली एसा ही हूँ पंजारा एल पे मैंने मस्त वंगला बनाया है और तुम तो मेरे से बड़े ओफिसर हो एसीपी और तुमारे पास अपना घर भी नहीं है सिंस्यर होने के बावजी तुम्हे कोई मैडल नी देने वाला समझे ट्रांसफर ओडर मिलेगा मुझे कितनी देर अंदर रखा 24 गंटे ना और मुझे छोड़ने के लिए उपर से फोन भी आ गया तुमारे पास पताएं क्यूं मेरे पीछे बड़े बड़े लोगों कहाता है इसे कहते हैं पावर गेम तुमारे जैसे लोग बीच में आएंगे तो यह देखो चुटकी में मसल दिया जाएंगे यह अन्याय अन्याय के चक्कर में तुमारे पिता जी अस्पताल से घर घर से अस्पताल यही चक्कर लगा रहे हैं यह देखकर भी तुम्हें कोई अकल नहीं आई केस फाहिल बना दो एक्सिडेंट में मारा गया आप सबको नमस्ते आप सब लोग यहां किसकी आवाज सुनने के लिए यह मुझे पता है चार सलम जो आवाज आप लोगोंने नहीं सुनी उन्हें श्री केली जी का आज वो यहां पधारे हैं यह हमारी किसमत है कि दुनिया बर के सारे गायक एक तरफ और अपने श्री केवी जी दूसरी तरफ मैं उन्हें स्टेज पर आने के लिए तहे दिल से निवेदन करती हूं गिविमा वाम वेलकम सब लोगों को नमस्कार कुमारी अनुशका ने मेरे बारे में आप लोगों को बहुत कुछ बताया है मेरी नजरों में कौन किस्बत वाला है जिसने ट्रेन बनाया जिसने प्लेइन बनाया जिसने टेलिफॉन बनाया आज चेरिय की बात यह है इन में से कोई भी हिंदुस्तानी नहीं है सभी विदेशी हैं नए नए चीज़े बना रहे हैं और हम भारते सर्फ आबादी बढ़ा रहे हैं क्या यही है हम भारतियों की खासियत नहीं बच्चे बुड़े जो सुनकर खुश होते हैं वो संगीत है हमारा भारतिय संगीत बारिश में जाते हैं तो हम लोग भीग जाते हैं संगीत रुपी बारिश में डूबेंगे तो दिल को सुकून मिलेगा अब तक मैंने बहुत गालिया ये बात सोचकर इस संगीत की दुनिया को छोड़कर मैं हिमालाय चला गया था फिर वापस लोड़कर क्यों आया पता है अपने देश के गौरब को विदेशी लोग अपना बनाने पर तुलेवे हैं जैसे भगवान स्रीक्रिशन भारत के हैं लेकिन विदेशियों ने अमरिका में उनके मंदिर बना कर खुद उनके भक्त बन गए ऐसा लगने लगा है कि वो उनकी ही भगवान है अमरिका कहीं ये ना कहे कि ये सास्तिर संगीत उनका है इस धर से वापस आगे तालियां भी दो तरह की होती है एक आप लोग अपनी फिलिक से बजाते हैं दूसरा मुझे फिल ना हो इसलिए बजाते हैं आप लोग उने तालियां दिल से बजाई है मैं भी दिल से ही कौँगा आप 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 लोग ने तालियां दिल से ही कौँगा आप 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 करिया ने घानी भी जाप आप आप लोग अधिल सवसानिजरीजरीजरीजर का गामरी निसान सबक्रिक निली पनेशा गडार गार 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 आस यही है पस मानो प्रिया तुम मेरे बनो पास आके दूर न चाहो, जिया तुम मेरी तो हो इसे पहली नजर का पहला प्यार कहते हैं लो जिसे जाने जिकर या महभू आओ कहते हैं लो This is my love, this is my love वही मेरा प्यार, वही मेरा प्यार आस यही है बस मानो, प्रिया तुम मेरी बनो पास आके दूर न चाहो, जिया तुम मेरी तो हो कल क्या क्या होगा जाने जाना वारो केहना है मुश्किल, हर दिन मैं सिर्फ तुझे देखू, तुही मेरी मन्जर नींद में हो, खांब में हो, सासों में हो मेरी हर सोच में हर बात में हो पल पल याद वो आए और खब तक ये सहू मुड़ कर देखे अगर वो उसे ये कैसे कहू You are my love, you are my love, तुही मेरा प्यान, तुही मेरा प्यान आस यही है बस मानो, प्रिया तुम मेरी बनो आस आके दूर नचाओ, जी आव तुम मेरी तो हो जब तुम देखो सामने से मुझे मैं घब राओ जब तुम्हे देखो सामने से आवे मैं शावाओ चूरी चूरी चुक्त केसे तुम ना देखो मेरी आखी देखें तुम्हें तुम ना चुपो गप सक और रुक ना है रह में तेरे सनम आओंगा पीछे तेरे सजनी, रुकेंगे ना ये कदम दिस इस माला, दिस इस माला, वही मेरा प्याँ, वही मेरा प्याँ आस यही है बस मालो, प्रियां तुम मेरी बनो आस आके दूर न चाओ, जियां तुम मेरी तो हो इसे पहली नजर का पहला प्याँ कहते है लोग इस इस माला, दिस इस माला, वही मेरा प्याँ, वही मेरा प्याँ कि ऐसा और कितने दिन चलेगा नजर मिली है क्या लाइन मारो पिक अप करो ड्रॉप करो लेकिन आगेर तो बढ़ो हाँ यार जैसे लोग रासन की जुकान पर खड़े रहते हैं वैसे उस रणके के लिए खड़े रहते हैं जल्दी साहिल अभी बोल दे बोलूंगा नहीं बु सिदू गुड मॉर्णिंग सिदू गुड मॉर्णिंग ये क्या नूँ क्या एक दूसरे को देखकर पूरे जिम्री के बिता दोगी वो तो कहने वाला है नहीं कम से कम तुम तो I love you कहो मैं कह सकती हूं मैं पहले बोलूंगी तो कमजोर पढ़ जाओंगी पहले वो बोलेगा तो अच्छा होगा जीत मेरी होगी क्यों निश्या चामको सिविकांद के साथ काफे पी रही थी रगों से बोल हो गया है वो उसे बोल हो गया है कितने दिन पार्टी क्लाब और डिस्को में पैसे बरबात करता है लेकिन I love you नहीं बोल पा रहा है यह इन लोगों की बात छोड़ो तुम्हारा क्या होगा मुझसे भी एक लड़की प्यार कर ते है कौँ रहो मैं सीधे नहीं बताँगा एक देता what इंस लड़के से प्यार करता हो उस लड़की की बाई कलाई पर एक हूप सुरेश्य देख्या अलू अलू बाई आरे, सुनो, सुनो, तो बैर को बीना बोले आ जा ना ह की सिफ्तु हलो क्यों है ऐसा नहीं करता तो तुम फोन करती है ये बता हूं ये बाट तुम्हे फोन पर बता हूं या अलग से मिल कर बता हूं का बाट कहां मिलूं कल सुछ सुछा में पक्का ओके राजिश शिद्धू नहीं आया क्या नहीं आया फोन लगा रहा हो तो सुई चॉप बता रहा है कुछ मेसेज देना है क्या थैंस ओके बाए क्या रहा है रहा है सिदार यहां को आपके इंतजार कर रहा है हाई हाई तुम बोलो इफ यू डॉन्ट माइंड चलते हुए बात करें जरूर इन चार साल में दुम कहा थी ट्रेनिंग पर गया हुआ था अब कहा रहते हो हैदराबाद में रहता हूँ चार साल बात मिले हूँ मैपकर करता है लेकन बाते करना कम नहीं किया लिप्स्टिक्स ज्यादा करना मापडक हूँ अब बस均ब करो तुम बीना बिल्कुल नहीं बदले हूँ क्या मैं बिल्कुल नहीं बदला तब खेलकोट में बहुत दिखती थे अब गानों सुनते हो दिखते हूं वो सब तो ठीक है, लेकिन तुम यहां क्या कर रहे हैं? Turn mind, मैं बताना भूल गई मेरी भाई की म्यूजिक कमपनी है K.W. जी की सारे गाने वो ही रिलीज करते हैं ऐसी बात है? मैं K.W. का बहुत बड़ा फैन हूँ पर आँखों को भेगव बना, जिंदगी नहीं गुजार सकता अरे-अरे, इस कविता को तो मैंने बच्पन में गाने के रूप में गाया था तुम्हें कैसे बता? तुम तो उस वक्त पैदा भी नहीं हुए था आपने बच्पन में मंदिर में जो गाया था उसे पिता जी ने रिकॉर्ड कर लिया था वो उसे रोज सुनते हैं और उसे सुनकर आपका प्रशन से बंग गया हूँ केवी साब, देखा आपने उस जमाने से लेकर इस जमाने तक लोग आपको पसाल करते हैं मैं बच्पन का वो गाना सुनना चाहता हूँ, मुझे उसका कैसट मिलेगा कल सिद्धू से वो कैसट ले आने की जिम्मधारी मेरी है सश्मे, मुझे तो बहुत खुशी हो रही है, मैं कल तुम्हारा इंतजान करूगा तुम जरूर आना जरूर सर, नमस्ते चलते हैं नो, ओके सिदू ओके, बाइ इंचार सल में तुम कहा थे? इंचार सल में तुम कहा थे? इंचार सल में तुम कहा थे? अलो त्विंकल त्विंकल लिटली स्टार How I wonder what you are आप पदो को पन देते में नसरी रंक्यों गा रहे है नसरी की मालिक से मिलने क्यों नही Almost न dynamics की मालिक मिलना है सफ्थ्ःत व्य का एसकी स्टूर देखें एक जवएन लड़की मिलने क्यों आती है और करें सप्थन कि मत करें बीच में कोशिश मट करो जाकर मालिक को बिला कर लाओ अच्छे थीक है बेती कस्तूरी हाँ आ रहे हो क्या हो है मामा जी इन्हें इस नसली के मालिक से मिलना है जिधार्थ से आपको मालिक से क्या काम है? असल काम है सब कुछ बताना पड़ेगा क्या? क्या के सारे माउकर अपना का मालिक समझते हैं? हमने तो सब जानकारी के लिए पूछ था भी बताऊंगे तो उनी बिलाएंगे निगा अजका कुछ नहीं अप मालिक को कितने दिनों से जानती है? बच्छपन से जानती हूँ जाकरी उनी बता दो चलिए बताती हूं, यूँकर को सरती चला कर रखाए। जलता हूं डेणडी, भाए मा, जैर सो लटओंगा मा यही हाई लरसरी के माली. क्या कह रही हो भावी? इंको माली इसे मिलना था. अनु मेरी दोस्त है , अनु सिरी मामą जी , मुझसे गल्ती हो गई सिरी किसली तक्विक्ष तो कह दया पोडेंडी रऊं रहेगी तो तुपह न आ जाएगा अरे सिदाथ मैं तुमसे मिल आई हूँ और तुम होगी अच्छा बैंजी मैं चाहती हूँ ओकी बैर है जरा इस लड़की की रफ़ता है तो देखो इस नैसरी की नहीं पूरे घर के माल के रूने वाली है लो केवी जी का गर आगे है लते हैं संभी कर रियास कर रहे हैं चरूँ हूँ अले आप अरे आई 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 नमस्कार जवस्ते कैसे हैं आप अच्छा हूँ सर सर एतने बड़े घर में आप अकेले रहते हैं मैं अकेला कहा हूँ बताता हूँ आओ मेरे साथ तो त्यागा अन्नमया मुत्तर स्वामी जैसे महान लोग हमेशा रहते हैं ये सर्फ मेरे लिए ही नहीं हर हिंदुस्तानियों के लिए गर्व है ये संगीत के महान गुरू पूरी दुनिया में संगीत प्रचार करने वाले कई लोग हैं ये मुजाथ हैं तीन साल की उम्र में ही पियानो बजाना शुरू कर दिया था पास साल की उम्र में कॉंपोस करते थे इन्होंने इतने बहतरिंग कॉंपोजिशन किये थे कि मशुवूर कॉंपोजर्स भी इन्हे भगवान की तरह मानते हैं एक बार जो स्वार बंद करते थे उसमें कोई बदलाव भी होता इनका नाम आप जानते हैं सिंफनी बजाने वाले बीतो बीन ये बहरे थे पर दुनिया के लोग सुना करते थे इनके संगीत को ये जब घुजर गए तो पूरा योरोप रोया था ये संगीत सारी दुनिया के लिए एक शान की बात है ऐसे महान लोग आजकल क्यों नहीं मिलते पता है जन्त से लेकर मढने तक के सफर में इनसान अकसर कई तरह की गलतिया कर बैठता है इससे मामला और उलच जाता है साथी इनसान से प्रेम करने से सारी समझाने दूर हो जाती है वो ये समझ ही नहीं पाते प्रिम जब इतना महत्रप्पूर है तो आपने प्रिम क्यों नहीं किया हाँ, गुट कुछ चे बैठिए, मैं जोस लेकर आता नहीं सर आप तक लिपका अरे, प्लीज, पहली बार आए हैं, अत्यची भगवान के समान होते हैं प्यार के बारे में पुछाना आपने, बताता हूँ एक लड़का हुआ, एक लड़की से प्यार करता है, तो उसे बाइट पर बिठाना पड़ता है जब वो लड़की रास्ते से गुजरती है तो लोग उसके बालों को देखकर उससे पूछते हैं कि वो कौन सा शैंपू इस्तेमाल किया करती है थैंक्स कहकर वो कोई महंगा शैंपू का नाम बता दे कि हमें वो भी खड़कर देना होगा अगले महने मेरी शादी है है उनके साथ हम्नी का जा रही हूँ यह क्या कर गुपाई कहेगी तो मेरी क्या हरत होगी अन्या महां के गाने साइड में रखने के गाने गाने पर्ते इसलिए मैंने किसी को आई लाamosker नहीं और नहीं किसी से आई लँव यू सुना वान मिने जरूर सर पिता जी ने निशानी के तोर पर आपको ये भेजा है सिद्धर्थ बहुत किंती तोफ़ा दिया है तुमने ये एहसान मैं नहीं बोलूँगा एहसान किस बात का सर कभी कभी आपका संगी सुनने को मिच जाए इतना काफी है सर जरूर और इसलिए मैं भी तुम्हें एक नाया तोफ़ा देना चाहता हूँ अपने कुशी के लिए कौन सर्ट होता सर बताता हूँ इस केवी की दोस्ती इसके बारे में कुछ भी पता चले मुझे फोन करके बताना यहां पर कुल आया हूँ रोमांचिक मूट के लिए कुछ भी हो तुम्हारा टेस्ट लिए इसलिए निया आया तो फर किसलिए आया हूँ तुमने अभीते कुछी कुछ निग बताया तुम इस धाबे के माली को सुपरवाईजर हो में तुके वाश्मान हो कोई बाती रिलाक्स अनू एक मिट चलो से धाब अनू परिशान मत करो तुमने के घर आने के लिए कहां मैं आ गया अब मुझे यहां एक जरूरी काम है तुम रिक्ष्या पक्टो और चली जाओ यहां पर नहीं करो तुम से कुछ पूच नहीं हूं आपके देख रहे हैम सिदु जैंना वेल्क्टो विप्रवाईजर को अपको धिकल को कि अनू दुटू सुटक्षा यहां डाउट से फूर्स में यहां ह कि आपको तो यहां डाउट करते यहां कि दूए मुझे सारी रात नहीं नहीं आती बता सकते हैं क्यों तुमारे घर में अच्छा ज्यादा होगी कछवाचा आए मेरे दिल बहुत जोरो से धड़कता है आई बेपी होगा यह दिल की बेमारी होगी अनक आप खाये करो मुझे नहीं लगता तुम मुझे यह आप लेकर आए हो तुम किसे और से मिलने आए हो अलो सर चश्मा लोकल नहीं इंपोर्टेड है दो लोगे तो एक प्री लेलो मैडम लेलो को तुम आप में हड़ी बनते हो जो यहां से तुम यह पहलो अच्छा लगेगा मुझे यह चश्मा नहीं चाहिए मैं यह चश्मा लेनी नहीं आए हूँ कि अधान आज जान लड़ी स्वाल लड़ी कर रहे हों क्या मुझे जादा खूबसूरत है यह तूम उसे पसंद करते हों कि तुम किसे और को चाहते हों क्या आज़े बताओ ना क्या बात है बताओ ना सिद्धू क्या बात है अलो सब्सक्राइब किसी को जोंगा है क्या तुम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हों बताओ न सित्व बताओ ना वह कुसर मुझे सच सच बताओ नहीं तो मेरे दीपी हाई हो जाएगा क्यों उसने हमें देखा क्या तुम उसे घरते हो क्या बताओ ना सित्व क्या पात है सित्व मैं तुमसे पूछ रही हूँ क्या आथ है अलो वाई मैं नर्चिन बोल रहा हूँ वो हमारा तीछा क्यों कर रहा है तुमसे चुक क्यों रहे हो कहीं तुम्हारा दंदर स्मगलिंग तो नहीं है अलो मैं सिपी सिस्दार बुल लो नभू को फोन दो जल्दी नभू मैं दुलानी ढावे पे हूँ जल्दी से टीम लेकर वहाँ आजाओ तुमस क्यों रही है एसीप और तुम मैं सिस्टन कमिशनर आप पुलिस हूँ क्राइम ब्रांच का तुम मैं सिस्टन कमिशनर हूँ तो मैं जहां से किराने लक्षमे बाई हूँ वह दिन लादन का राई जान जाए क्या क्यों पेशा कर रहा है मैं भूबन नहीं रख सकती मैं उससे पोछ लेती हूँ अहां भाई आप हमारा पेशा क्यों कर रहे है सित्हा सुनो तो हुँ हुँ झाल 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 ... वे जो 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 जो, आ, जो जो, जो, जो! You do, सचमूच कईसी बेउ Maybe I better than a character boyday साथे या, क्या हुआ, जाने जाए मेरे सनम, आई शरम, तेरी कुसम, तेरे है हम ये क्या तुने कर दिया सनम, तु हस हस के कर योना दिल पे सितम, तेरे इश्क में जान दे देंगे साथिया जाने जाए जाने जाए पास्तो माँ आजाने तेरे लिए दिल मेरा मोले आजाने तेरे लिए दिल मेरा मोले आजाने तेरे लिए दिल मेरा मोले आज चले जाओ चले जलो मिलके अपने जहां पे चले साथिया क्या हुआ जाने जाए पास्तो माँ चले जाने जहां पास्तो चले प्यादी आए जाले जहाँ पास्तो माँ जाए आए क्या हुआ मुआ हुआ क्या करें दिल को ये कैसे थम्हाले ये दिने रात खाएं ही चिकोले क्या कहीं तेरे बिना ये जिया सकाए करू क्या मैं कोई तो बताएं कहीं बातों बातों में धेर ना हो जाए तुम ना तो तब मुझे मिल पाओगी मुझे तुम से करीब रहने की खुशी है मुझे से सनम दूर जाओ ना कभी इचाओ तले चलो चले चलो मिलके अपने जहां पे साथिया क्या हुआ जाने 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 भेाशिड़ा कि तो परिखाध इचाओ अपने जाने आअलो खुश्शी राता थिरहा हुआ हुआ है जाए उंधाे जाना कोश्या है ना परिखाध कि खुश्यी आइ एचाओ जाए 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 जाए-जाए आपती पाधाया ने ही deixarए प्रभु इतने लोग मिलकर भी एक आदमी को नहीं बचा पाए ये किस कितना एंपोर्टेंट है पता है ना ये इसी के एक कड़ी थी सर बास किया कि मैं कोई सफाही नहीं सुना जाता औस सेंटर बर अस लग कौन था इंप包 एक मिनिटिक में जसने मारा उधाग गया एक मिनिट में क्या होता चा05 जो जाओगे दौराफ सर आखरी दो घंटे में इसके आउटगोइंग और इंकमिंग कॉल्स पता करो समझेश कर दो कर दो पर दो कर दो कर दो तुम कहते होने हमारा परिवार बहुत बड़ा है यही हमारा बड़ा परिवार मेरे पिता जी मेरी माँ मैं आई पीएस आफिसर क्यों बना इन ही लोगों से पूछो लेकिन यह बता नहीं पाएंगे इनकी उम्रे नब्बे साल के नहीं पश्पंच साल की है सिर्फ पश्पंच साल के हैं यह इनकी गर्दन तोड़ दी गई यह मेरे मामा जी है इन्हों ने हमारे लिए अपनी जिंदगी बरबाद कर दी बावे यह मेरी भावे इनकी उम्रा थाई साल की है इस उम्रों में यह विद्वा कैसे हो गए इनी से पुछो यह बताएंगी मेरा भाई मारा गया जानते हो कैसे शराब पीकर या हार्ट अटे उसे माठ आगया कुंडों ने नहीं थार्म के लिए लड़ने वालों ने मारा तंगा करने वाले ने हिंदू होते हैं न मसल्मान वो सिर्फ शैतान होते हैं समझे तुम मार्केट में जिस आदमी ने ब्लाश किया तुम उसे पैचान सकते हो है की नहीं उसके हाथ पर स्वास्तिक का निशान है अधिक यह बात आप कोर्ट में भी बोलेंगे है के नहीं बोलूंगा ओके हवलता आपना टेलीफोन नंबर और पता लिखवा दी थे ठीक है मैं लिखवा लेता हूं सर आप आईए थेंक्यू थेंक्र को यह उस्युआ पय क्यों मैं रेकर मिलाव, यह नहीं करसे नप्टिक लुद बैया, बैया, बैया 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 के चल्वे, एलसी दू क्या रे, तेरा अब आपका कहीं पता नहीं चल रा तो रोजो जाके मेरा सर खाएगा तेरा अब आपका बहुत बड़ा भी आईपी है क्या सारे पुलिस वालों को उनके पीछे लगा दू सुन, छोड़ दिजी जिंदा मिलेगा तो घर बेज देंगे लाश मिली तो उसका पंजना मगर के तुम्हे सौप देंगे तुझे भी तेरे बाप की तरह मार के फेक देंगे हमारे खिलाब जो भी गवाही देगा उसके साथ ऐसा योगा समझा अन्याय किसी के साथ भी हो सकता है अगर हर आदमी अपने साथ हुए अन्याय का बदला लेने पर उतर आए तो इस दुनिया का क्या होगा हर बात के अच्छे पहलों को देखना चाहिए मेरे मन में उस दिन बदला लेने का विच्चार नहीं आया इसलिए आज IPS आफिसर बना मुझे IAS की सीट भी मिली मैं चाहता तो कलेक्टर बनकर आराम की जिन्दगी जी सकता था लेकिन इसके बाद भी वो सब को छोड़कर IPS क्यों बना पता है पदला लेने के लिए नहीं मैंने तो अपने घरवालों के साथ अन्या करने वालों की शकल भी नहीं देखी और आज मैं हार अपराधि में उनकी शकल देखता हूं और उन्हें कानून के सामने भीकारी की तरह खाला करना चाहता हूं और यह सब मैं तुम्हारा दिल जीतने के लिए या तुम्हारी मदद पाने के लिए नहीं बता रहा हूं यह मेरी अकेले की प्रबलम नहीं है यह मेरे तेश की प्रबलम है यह मेरा देश नहीं है क्या नुँ तुम्हारी बातों से लगता तो नहीं है और अगर ऐसा हो तो तुम किसी भी हलत में अपने डेमोशन के लिए देपार्टमेंट को दोशी नहीं ठ्यराते इन्सानों से बात करने से अच्छा जानवरों से बात करना बैतर होगा मैं इस देश को अपना घर समझता हूँ इस देश को बचाने के लिए मज़े तुम्हारे जैसे किसी करीम की ज़रूरत नहीं है अब निश्चा करीम पुलिस वाले हमेशा दुश्मनों का इंचिजार करते हैं प्रमोशन का नहीं इस केस को मैं ही अल करूंगा और कैसे करूंगा देखते रहना यह मैं गोना हूँ हालो कौन देखो भाई वह सब बात फिलाहल छोड़ दो आज रात कंसाइंडमेंट आने वाली है शुरात्री के जागरण में सर उसका मैसेज सही मान कर इतनी ठंडी में बैठे हैं अब तो सुबह भी होने वाली है अब इंतिजार के वेगर यहां से चले गया सर च्वरात्री में रात भर जाकते क्या है पुन्यों कमाने के लिए सर आज की रात यहां आओगे तो प्रमोशन होगा तो फिर इंतिजार क करना बस करो ड्यूटी करो हां ड्यूटी पर लड़की साथ तो काम कैसे करो मैं मैंने ठीक का ना इडियट ए रवी सर बाइक से इधर को यार आ रहा है सर हमें सूंगने के लिए आया होगा तुम अपना काम करो समझे सर वो जा रहा है सर जा रहा है सर अराम से बात करो ओकी सर सर यही फुल ना रहा है बता है वोकी टॉक के लिए तो चिल्ला क्यों रहे है सॉरी सर सर्दार है ऐसा करो लौड स्पीकर पुचिल्ला नमस्ते भाई मैंटिये सर सर्दार को गोली मारूं क्या नहीं वो मुझे जिन्दा चाहिए ओके सर एसा मा का फिर नहीं मिलेगा वो हास से नहीं जाना चाहिए देखो ट्रक आचुका है कोई करबढ़ी होनी चाहिए अगर कुछ भी करबढ़ हुई तो हमको कोई नहीं बचा पाएगा देखो मेरी बात ध्यान से सुनो पुलिस की जबर्दस चेकिंग चल रही है हमारा प्लान फेल नहीं होना चाहिए आए आपके प्लान का तो जवाब नहीं इतने सारे माल को सबकी नजरों से बचा के यहां तक लेकर आया हूँ इतना माल देखके वीरा सवमी चक्रा के गिर जाएगा मैंने तुम्हें घर पर मिलने के लिए बुलाय था आये क्यों नहीं का ओना तुम तुमने मुझे नहीं पहचाना एसीप सिधार्थ क्राइम ब्रांच चलो कि भुछ ऐता हैं? बढ़ल आजै कि अभिए। कर दो कर दो कॉछर आट झाल सबन एंप पूछने पर मदद करने वाला दोस्त होता है फिना पूछे काम करने वाला पोलिस आफिसर करने दोन में सक्णाना करने का में वाला जैट पक्रावारान के शिले दी में है वाला दोस्त प्रिंडे है ऄदाना कैंप याला अंट ह sources a वर में मला चूड़े वाल टा और दे जूरेंट प्रदरवली जी, अपने सर्दार का धावे पर पोलिस का रेट गिना है, सर्दार फुल ला रहा है, पोलिस से निकार कर भाग गये, अपने सारे को डावनों पर पोलिस दिल लगा रही है, मुझे सब पता है, अचानक एक दिन अंडर्राउंड होकर, एक औरत के साथ छुप कर जिन्दगी गुजारने लगा, हार से घबरा कर, हिटलर ने खुदखुशी कर ली, जिसे नीन से जगाने की हिम्मत किसी में नहीं थी, वो नेपोलियन भी एक दिन हार कर सामना करता है, यह इतिहास में लिखा है, मेरे पास दुनिया को मिठाने की ताकत है, यह कहकर दुनिया को ढराने वाला, सद्दाम हुसिन कहदी बन कर रोज मरा है, मैं उन लोहों से बड़ा नहीं हूँ, उन लोहों से ज्यादा अकल मंद भी नहीं हूँ, लेकिन मेरी एक स्टाइल है, मैं उन सबसे ज्यादा ओशिया रहता हूँ, मेरा नाम केवी है, यह दुनिया वालों को पता है, पर कादरवली भी हूँ, यह किसी को नहीं पता, यही मेरा स्टाइल है, मैं मूँ खोलूँगा, तो संगीत सुनाऊंगा, तलवार उठाऊंगा, तो खून बहाऊंगा, अग्ए पत्रोच पत्रोच, जलवार एक फजया वह OFF कंप घिलना, दिलनना, यह हुआ है, तो संगाँ, तो संगे हुआ नाएट झाही है e जड़्या is, LOOK === साथ, साथ, वो मर गया वो मर गया, तो क्या हुआ, मेरा गुस्सा नहीं मरा मेरा गुस्सा नहीं मरा Oh my god, bomb, granite, gelatin sticks, timer bomb, bullets, double barrel guns, pump action guns, revolver, pistol, machine guns, AK-47 यह क्या इतना सा रास्त, जंग लड़ने की तैयारी कर रहे थे अपने दुश्मन बहुत दिमाग वाले लोग है सर, लोगों को मारने के लिए आदमियों से ज्यादा अस्तर का इस्तेमाल कर रहे हैं आर्डर में लड़ना छोड़कर यहां ला और आर्डर को भंग कर रहे हैं आप कोई मिले तो उसे जिन्दा पकड़ने की कुशिश मत करो, उसे गुली मार दो Yes, sir Anyway, very good work Thank you, sir Sir, आप क्रिकेट खेलते हैं, आप खेलता हूँ, तो आप बहुत अच्छे बैक्समैन रहे होंगे, कैसे पता? वो मारने वाला इस्पिनर होगा न, तुम्हें कैसे पता? तभी तो उसने लेक ब्रेक किया है बस आख करता है इंशालला आप जल अच्छे हो जाएंगे अच्छा, sir तो मैं चलता हूँ ये हिंदू का हाथ है, चलेगा न Come on, sir करीम, तुम धाबे के पास चले जाओ Hi Hi ये क्या, हॉस्पितल में भी इंविस्टिक्शन शुरू कर दिया करीम, अनु, मेरी क्लास मेट है, अनु, करीम मैं इनकी होने वाली हाउस वाइफ हूँ वो थुआ ज्यादा बोलती है, टेंशन मत लेना तुम धाबे पर जाओ, देखो क्या हो रहा है वहाँ वो किसे बाई अच्छा है अच्छा है पुराने ख्यालाद के हो, यह हॉस्पितल बहुआ डल लग रहा है, इसके सिप्राइच करने के मैंने यह पहना है इसस फो यू थैंक्यू पहर कैसा है इसे ठोक क्या रही हो, दर्वा से समझाए क्या दर्द हो रहा है क्या ऐसा दर्वा दुँगे कि दत का पता नहीं चलेगा दवा कैसे दूगी हुआ हुआ चुमपा चुमा देदे न प्रीय धंब चुमा अरे हमने कब कहाणा नायसे ऐसे को ना दिखाऊं क्या सुनना अरे हुणा है जो हो जा ने दे मेरी जानसी इसके नशे में खोई मेरी जिन्दगी इसके प्लशे में फूई मेरी जिन्दिगी चुमा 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 लगते गले हले हले लेना है अब चुमा प्यार लोट आई जा मेरे इन होट पर नतीजा ऐसा होगा तुन न रे मेरा हुश उड़ गया तेरे चुमा से नतीजा ऐसा होगा तुन न रे मेरा हुश उड़ गया तेरे चुमा से चुममा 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 टेदे ना फ्रिया थम्मा चुममा ओर ने कोंगो हना बजली की राके चली जाती है वो दिल पे देखो समझना आई चक्र रे समझना आई चक् 一से मेरे यो ना खेला फढ़ना मारो तख्र अरे षान वारो तख्र तुमन चली, गली, गली आसे ना फैक चुमाँ रूप मेरे रंग मेरे है तो रे अुमाँ आरे ऐसे तो ना दिछाऊँ क्या सुना अ्रे होना है जो हो जानेदे मेरी जानशी चुमा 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 दे देला प्रिया थम्मा चुमा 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 हमने कब कहा ना रे ऐसे को ना दिखाओं क्या सुनना ऐसे मद उचेरना पुझे ताक पतना अरे होना है जो हो जाने दे मेरी जानशी इस हो नहें जो दूगि हो नहें देखता जाओ जी इसके लशे में खूई मेरी तिंदगी हमादा पार एई क्या कर रहा हॉ मैं तुम्हारे अंकल को दे रही थी नेकिल मुझे अशा भोगा था तो मुझे आसे नाबा किसे देती पिजा मा आ रही है क्या हां आ रही है अले बापरी मैं चलते हूं से दूर ए मां से लेकर जाओ ना उन्होंने मुझे इन कपड़ों में देखिया तो मेरा इंप्रेशन खराब हो जाएगा हां अले तुम कब आई बैटी अभी हो आँठी वहां क्यों कड़ी हो यहाँ आँठी थिए कोई बात नहीं यहाँ अँखे शर्म हा रही है आटी क्यों तरे यह हो अले हम उस्ते मिले थे तुम वही लड़की हो नचाच्य को कीजरेगे जींच कई बार मैंने पेपर में आपके बारे में पढ़ा है लेकिन पहली बार आज मैं आपको अपने सामने देख रहा हूं मैं भी पहली बार देख रहा हूं रूच पुलिट निकालो फिर यह क्या है यह तो खाली लोहा है बुलेट की सप्लाई बंध हुए छेव महीने हो गए है अब इसका मैं क्या करूँ अब इसका क्या करोगे, बोलो, एक एरिया इंहे देखभाब करने के लिए रखा गया था, उसका क्या फाइदा, एक हत्यार से बड़ा पूरा ट्रक, इनके कारण पुलीस के हाथों लग गई, चाहिए, इना मतलब बरबर मत करो, चुट मेरा सकते क्या, यही तो मेरी कमजोरी ह जाए, बना मतले हूं पया है, मैं चुख़ख़ी रह पाता, वे ले शामी, तुम बोट गुस्ट मे हो, तुम बजोरा गुस्टा कम्यों के लिए, तुम्स्ता क्याना काऊगा, उससे तुम्हे घुस्टा कवरा वीडा सोमे को तैजरा नहीं आता है। अपने कंटेंडर के बारे में सिर्मुसी को पता है। यह पता नहीं। वाश्याप, उसे उठा। माफ कर दीजे मुछे, माफ कर दीजे। काम का होगा तो साब को भी अपने जेब में रखोंगा। आई वहाद चेंशन में लगते है। पहली बार आपसे मिला और ऐसा लगा, जैसे में महुत से मिल चुका हूँ। देखो विल्यास्वामी, इन से बुर्जोगे तो यह हाल होगा। जादा बड़ बड़ करोगे तो इसी तरह धक्के मारके समुद्र में गिरा दिये जाओगे वह भी रामेशोनम में साही है रादची हो गई यह क्यों निका रहा हो तुम्हें भी समुद्र में गिराओंगा नहीं अगर अपने अस्तर वापस चाहते हो तो ACP का काम तमाम करो गवराव रही सिद्दाथ मैं तुहारे दोस जैसा हूँ कोई पुलिस वाला हमसे टकलाने से पहले हजार बार सोचता है तुमने बहुत थिमत करके हमारे लोगों को पकड़ने की कोशिश की तुमारा रसीब अच्छा है इसलिए आज भी जिन्दा हो लेकिन तुमारी वज़ा से हमें बहुत तकलिफे होती है हमसे दुश्मनी लोगे तो शमसान पहुंचाएं झाल ये तुमारी पटाएं प्रिश्मनी लोगे तुमारी लोगे प्रिवक्तों पहुंचे किया एकाल एकाल के भापता एकरना.. कि एरस्ते। चेंज, आँखे तरह बदलो, ऐसे करो, ठीक ऐसे, लगबुक पहुच कहे हैं, थोड़ा साथ छुटा करो, छुटा करो थोड़ा, करीम यही है हो आदमी, चल्दी से इसका प्रिंटाउट निकालो, यह फोटो हमारे सारे पुल स्थान पर भेज़ दो, फोटो वाला आदमी कह कर देनी होगी सार, चार सालों से पीछे पड़ी हूँ, मैं इनके मेमरी में नहीं हूँ, करीम, तुम जाओ यार, सर उस दिन, जो ढाबे पे हुआ था, उसे बाट कर यार्द करिये, शायद कोई क्लू मिल जाए, क्लू, मैं कितना भी क्लू देती हूँ, लेकिन तुम मेरा क आखिर मुझे विए सर्दार को फकड़ा था, वो मुझे चूटने कोशिश कर रहा था, अभी किसी में मुझे पीछे से कहिश कर मारा था, तब सर्दार का जिब मेरे हाथ में आ गया था, और इतजा नहीं कर सकती हूँ, कौं, अंदर का, वो बाहर का, अब बताओ, तुम उ केची देना जारा अरे बाबी, मैं क्या करूँ, मुझे को टेंशन हो रही है पंदित को बुलाना होगा, महरत निकालना होगा, कार चपवाना पड़ेगा इतने चल्बा से भी क्या है सिद्धू यही पे कही मैंने उसे पकड़ा था यहां पर क्यों आयो यहां पर, अनो, यहां बैठना, और उस सरदार का ऐसे हाथ पकड़ा था पकड़कर? अरे मैंने उसका जोर से हाथ पकड़ा था फिर क्या किया? तुम थोड़ी यह चुपने ही रह सकती, ऐसे पकड़ा था और ऐसे कीचा और फिर उसको ऐसे घुमाया इतने लूज क्यों पकड़ रहे हूं इसके बाद, कसके लिया पीछे से? फिर हम दोनों में खीचा तानी होने लगी और उसके बाद? इसके बाद, मैंने उसे नीचे गज़ दिया, ऐसे और उसे दबोच लिया, अब वो मेरे कबजे में था और कसकी, पकड़ों ने मुझे इतने में पीछे से किसी ने पकड़ कर मझे खीचा वो मझे पीछे खीच रहा था और में इसे पकड़ने की कोशुश कर रहा था इस खीचा तानी में उसका जीप मेरे हाथों में आ गया हाँ ए, क्या हुआ, बोलो तो यह क्या है? यह है, चितूर के सरदार की कुंडली यहाँ कुंडली बनाने वाले का नाम हुए हम भी उनके पास जाकर अपने भवीश से जानने क्या? मिर्ची मल्यया, रामेश्वरा भावी, मैं बाहर जा रहा हूँ सिट्धो, कॉफी पिकर जाओ भावी, मुझे देर हो रही है नासा तो किया नहीं, कम सकम कॉफी ते पिकर जाओ अरे भावी, कॉफी के लिए कुछ भी कुर्बान कर दो लेकिन कॉफी छोड़ कर बच जाओ बात कीजिये न मैं बात कर दो क्या जरा करता है हलो देदी मैं अन्नो बोल रही हूँ सिट्धू है क्या सिट्धू घर पर नहीं है लेकिन इह फून सिद्धू कही है ना हाँ, धर पर छोड़ कर गया है तुम भी छोड बोल रही हूं, मुझे पता है अब वो एक जेगा पर बैस के काम तो करता नहीं है, तो टिफिन का खाना बर्बाद नहीं होना चाहिए, इसलिए वो खाना मैं खा रहा हूं ऐसा है क्या, तो यह काम कीजिए, आफ फोन तीज़ा को दे दीजिए हाँ, यह लुपात करें हलो, अंटी, मैं अभी सश बताता हूँ ए, देता हूँ, देता हूँ हो, चाहिए तो मैं दस रुपे की कसम खा कर कहता हूँ मेरी चाच्छो घर पर नहीं है, कव आएंगे पता नहीं बाई अंटी, ओकी, बाई, यह आप बचा लिया ना यह एक्टिंग स्कूल में करोगे, तो फस्स प्राइज पक्का है यह ओवार एक्टिंग है, पहले जो की थी, वो सुपर एक्टिंग थी यह स्कूल में करोगे, तो फस्स प्राइज मिलेगा और तुम यह एक्टिंग जिंदे की मत करोगे, क्या जूट कहने के कई तरीके होते हैं, लेकिन एक तुम हो, और यह मामा जी है कि जूट भी वसा ही तरीके से नहीं बोल पाते हैं, कि आप फैमली है, भाई, सबसे कहते हो कि जूट मत बुलो, रिश्वत मत लो, और यहां खुले हम तुम लोग एक दूसरे से रिश्वत ले रहे क्यों मेरे बज़े से इतना टेंशन लेते हो ठीक है मैं जादा बोलती हूँ लेकिन मामा जी की तरह जादा तो नहीं खाती मैं तुम लोगो बर्बाद करने नहीं आई तुम रामे शर्म जा रहे हो and इसलिए मैरे ब्भाई ने इलज़े को देने के लिए कहा है केविजी रामे शर्मएं क्या रामे शौर्मए खंदा ने घर चुँए मैं खुद भी तुम्हारे साट आनने वाली थी लेकिन चिकेत निगानने के तू वेटिंग लिस्ट में मेरे सिंदेगे ही पूरी वेटिंग लिस्ट हो गे है खुछ भी कनफर्म नहीं हो रहा है कम से कम कम से कम तुम तुक अइंद करो ता कि मैं सद्लिन हो जाऊ और भी चाची चाची जी कि मैं दूसरी शादी कर लूँ क्या करना चाहिए आप ही बताईए कुंडली के हिसाब से तुम लोगों के शादी उचित पही थी फिभी तुम लोगों ने कैसे शादी किया आप ऐसा क्यों कह रहे हैं हम तो आपके पास अला लेना हैं आप उल्टी बात कर रहे हैं वो मिर्च यृ द्धन्धा क्या है मैं बताता हूं मिर्ची की गोनी में में माई एक करता है कंग सुकत का मतलब से बंदू तर लेना है तो लो नई तना से चलते बनो यह देखा मेरे पास है और तुम्हारी मिर्ची में mould अंग नई नई दोनों एकी हैं दोनों एकी हैं तो आप भाग ज़्यादा क्यों बोल रहे होँ वो बिर्ची मल्या तो बहुत कमाहधाव iastha वी वहो दो फिरी में भी दे देगा वुफ्ट मेस जब अजब का दंदा करता हूं वो तो मिर्ची के साथ साथ पता नहीं और क्या धन्दा करता है समझे यह लड़की मेरे लिए है क्या है नमस्ति भाई साम अरे कोयल की तरह बोलती है मैं समझ गया शादिक का भोगी यह पूछने के लिए आई हो ना इसके जाने के बाद तुम्हारा हाथ देखता हूँ गुरू यह लड़की मुझे ढूंडती हुई यहां आई है इसके साथ मेरा सेटिर्मेंट करा दो क्या मैं तुम्हें भड़वा दिखा देता हूँ तुम ज्यादा बोलोगे तो मिर्ची को गोनी में भरतूँगा समझ गया ना समझ गया हाँ समझ गया बेटी फैमिली प्रब्लम है कुंडिन नहीं मिलती तो जिंदगी भी खराब हो जाती है तुम जाओ अभी भी मैं तयार हूँ इसका डैवर्स कराके मेरे शादी करा दो ना पुछ दिर पहले मैंने क्या कह था मिर्ची की बोली में भर कर रख पलाद कर दूसरी जगर भीजवा दो तो तुमने क्या कहा था मैं सब समझ गया तो फिर चुप बढ़ो अब बैठ जाओ यह तुम्हारा पती है क्या गुरू कुछ गड़बढ है क्या कर दो अब कर दो अब आदा अब एसीप सिधार प्राम हैद्राबाद पोलिस वालों का भष देखना मने बंद कर दिया है तरशक्र रहे हो क्या उंडली दिखाना है क्या मैं बताता हूं तुमने इसे कहीं देखा है नहीं इसे बिल्कुल नहीं तो देखे बगेर ही कुंडली बना देते हो तुम हां इन सब लोगों के साथ मेरा क्या ले ना देना भाई लेकिन तुम्हारा भवश्य बताने हो कि मेरा दिल कर रहा है तुम्हारे कुंडली अच्छी है साथ जनम पीछे की कुंडली जाकर देखता हूं त तो पहले जनम में कुटा हुए थे, बाद में बैल, लोमडी, मुर्गी, उन, मूर, आखरी में कववा, तुमने मेरे पिछले साथ जनम के बारे में बता दिया, अब अगर तुमने हमें कॉपरेट नहीं किया, तो तुम्हारे साथ दिनों के बारे में मैं तुम्हें अगर कुछ गलत निकला, तो पहले ही दिन नया कपड़ा मिलेगा, सोच लो तब कभवशी बताने वाले जरा खुद का भवशी भी देख लो साथ पुलने पर मारते क्यों हो, दूसरे का घुस्ता मुझे पर क्यों उता रहा हूं इन लोगों को कैसे पता चला रवी, इस आदमे का पुरा रिकॉर्ड चेक करो, ओके? यस सर जब देखो तब मुझे ही डाटते रहते हैं अहां अरे, यह कैसे हो गया? अहां शादी करने के चक्कर में मैं फस गया अब इसका क्या करूँ तो मुझे पर नजार आगो किसा अरे, सिद्धाद, कम, कम नमसकार सर, नमसकार, कैसे हैं सर फाइन यह लेटर सर तांक यू, अपनी जिन्दगी में मैंने किसी के लिए इतना इंतजार नहीं किया यह लेटर इतना ज़रूरी था सर? नहीं, मैं जिसका इंतजार करना था वो ये लेटर नहीं है, वो तुम हो मेरे दोस्त, आओ कले मिलो बैठो, छोटो, सारे रेसीवर्स फोन से उठा कर रख दो मैंने तो सोचा तो सिर्फ दोस्त आया है, लेकिन ये दोस्त तो साथ में खुशियां भी लेकर आया है वो क्या सर, तुमने मुझे जो पुरानिक एसिट दी थी, उसके दस लाग कॉपी बन रही है, स्रिकांत ने लिखा है, ये सब तुम्हारी वज़े से वो है रात को मचली पखाऊं क्या, रामिश्वरम की मचली ना बहुत टेस्टी है, नहीं नहीं सर, तेंकिज सर, मुझे जाना है, अरे ये क्या, आज के दिन तुम्हें मेरे घर पर मेमान बन करेना होगा, वो बात नहीं सर, मैं यहां किसी काम से आया हूँ, क्या आपी प्रेवी क्या के लिए, यहार के मानन में मैं प्यार की तरह हूँ, सर, चलता हूँ, सर, अच्छा, इस रिसीवर को भी किसी ने फोन से निकाला हुआ है, चलो मैं रख देता हूँ, हलो, फोन उठा लिया, महाई साब ने फोन उठा लिया, किसी ने फोन ने उठा लिया, कितना मोश्किल से फोन लगा था, काट दिया, तो बड़ा भाविष्च देखता है, हाँ, सर, केवी जी, हाँ, क्या है मलया, ये क्या, जैसे वीरा सौमी को समय दिन में फ्यंक दिया, वो इसे मुझे भी मार कर मिर्ची गोनी में भरने का इजादा है, क्या, ये क्या बकवास कर रहे हो तुम, हाँ, बकवास नहीं कर रहा हूँ, मेरे पूरे बदर में आग लगी हु सिद्धार्थ, एसेपी, सिद्धार्थ, हाँ, सर, एसेपी, हाँ, सर, एसेपी, हाँ, सर, एसेपी, मेरा प्रशंक्षक बनकर, मेरी पुरानी कैसित मेरे हाथ में देखर, मेरी जिन्देगी कार्शली रिकॉर्ड, पता करने यहाँ पर आया था, क्या, हाँ, और नहीं तो क् तब आप जेल में हार्मोनियम पर यास करते रहना मेरा क्या मैंने तो पैसे के लिए तुम से हाथ मिलाए था और फस गया देखो शार्सोचालिस बोल्ड की तरह वह सीप हमारे बीचाया है मुझे यह धन्ना नहीं करना आपको राम राम मलया ऐसे मुझे पर मर्च चिलाओ जाकर उस पर चिलाओ क्या तुम समझते हो के यह सब में पैसों के लिए करता हूं इस समाधी के पीछे एक आनी है मेरी मां हिंदू थी पिता जी मुसल्मान मेरे घर पर राम नवमी मनाई जाती थी इद मनाई जाता था मेरी मां गानों कर्यास करती थी मेरे पिता जी पठाकों के वेपारी थे इस रामेश्वरम में कुछ भी प्रोग्राम होता था तो मेरे पिता जी के पटाकों से ही शुरू होता था बम बनाने में मेरे पिता जी को महारत हसल थी इसी का गलत फायदा उठाकर किसीने उनके बगेर जाने रामेश्वरम के परोस के गाउं में चुप चाप बंब रखवा दिया और बंबलास में पूरा का पूरा गाउं बर्बाद हो गें बंब वहाँ पर किस ने रखा था उस असल अपरादी को पकरने के बजाए सरकार ने पठा के बनाने वाले मेरे निर्दोस पिता जी को जिनका कोई कसुर नहीं था उन्हें बेवज़े ग्रिफतार कर लिया अरेस्ट कर लिया बंब तुमने वहाँ रखा था क्या अल्ला के कसम मेरे पीटा से पाकिस्तान से थे मुसलिम थे इसलिए ये काम मेरे पीटा चीना किया है ये कहकर सबको यकीन दिला गया सब्चने जो कह वाले कि उन्हें समान देते ठें कि उन्हीं लोगों ने उन्हें बनी बेरे में से मारा ये मेरे पिताजी मर्दास नहीं करता है मेरे पिताजी तूटकर बिखर गए जैसे सुष्यराम के शक को दूर करने के लिए सीताजी ने अगनी परिक्षा दे थी वैसे काओ के लोगों को यकिन दिलाने के लिए मेरे बाता पिता राख हो गए दोलों ने अपनी जाल दे थी जैसे मेरे माता पिता राख होए ठीक वैसे मैं इस देश को राख कर देना चाहता हूँ मुझे मेरे माता पिता की मौत हर वक्त दानी चाहिए इस लिए इस राख को माते पर विभूती की तरह हर वक्त लगाता हूँ हिंदु हूँ यह कहकर यकिन दिलाता हूँ पहले बार गुश से में आकर मैंने तुम्हे सब खुश बता दिया लेकिन अगर यह पहार पता चला तो वो दिन तुम्हारे जिंदे की का आखरी दिन होगा समझ गए तुम नहीं सर आप मुझे छोड़ दीजिए आप कहे तो मैं सीपी को मार दूँगा नहीं एक काई प्लिस अपिसर को मार होगे तो पूरा पुलिस डिपांट्बेंट से दुश्मन नी मोल लोगी अपनी और से पुलिस का ध्यान मिटाने के लिए हमें कुछ चोशने होगा इसका नाम बॉलेट बाच्छा है मिर्ची मलया की गैंग से इसका संबन्द है यह सब लोग आज विक्टोरिया पैलेस में मिलने वाले हैं ऐसी ख़बर हमें मिली है हाई अन्यों डोंट मूँ ओ गन मैं गन नहीं दूँगी अन्यों नहीं एसीप के आने का वक्त हो गया है अर्जंट हमें उनसे मिलना है प्लीज गिलनी दगान उससे भी अर्जंट मुझे उनसे बात करनी है चार सालों से मैं इंतिजात कर रही हूँ बहुत टेंशन में हूँ प्लीज गन देदो ना देखो किसे चनाने की ट्रेणिंग नहीं है पता नहीं किसे कहा लग जाए अधिए ओगवाट अनु प्लीज सर शर इसे संजाई है यह यह क्या पागल बन है और क्या मैं फोन करती हूँ तो किसे और को पकड़ा देते हूँ क्यों मुझे अवाइड करते हूँ आज एक बात साफ सा बता दो तुम मुझसे प्यार करते हूँ या नहीं तो मैं स्विसाइड कर लूँगी प्रॉमिस रभू पेपर पेन लेकर आओ या भी स्विसाइड करेगी सर इन्हें पिस्टल चलाना नहीं आता हम चलाएं क्या हाँ ये अच्छा है कैसी लड़की हो तुम पेरा मजाक उड़ा रही हो चार साल हो गए पांस साल में तो गवर्मेंट में बदल जाती है और तुम हो की में बदलने कांसे नाम ही नहीं सॉरि अनू में तो मजाक कर रही थी दरशल बात ये है हमारे सर तुमें बहुत चाते हैं क्राएं मुझे पसंद करते हो तुरूलार क्यों रह helpful कौन किसको रूला है तोम और कौन मैं तुम्हें पसंद करता हूं हेहे! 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 हेई नाचर यारा अब लेने दे मजा दिल की बाते करने को तुछे पुकारा साथ ने भाला ये कहना है मेरा दुनिया क्या कहेगे ना उसके परवा ओ जाने दे सुन मेरी बात ना लटका केडा ओ दिल से ये कह दे ना जटका केडा अंध के लिए क्या दिल क्या है राच आजार ने जी भरके जुमेंगे आसार रितिरी वादो का नहीं कोई बार लगा के ना जारे दिल में मेरे आज नाचर यारा अब लेने दे मजा दिल की बाते करने को तुछे पुकारा प्रश्च आजर आजर आज आज़ने जा तुमेरे नित्वा मैं कहूं क्या मैं देखूं क्या क्यों करना इशारा परवाने बनके हम जलने चले दुर से पास आए हैं होले होले मुझे नेले आचा और देर न कर राचा अरे सबर का पल मीठा आप तार भी न सब छूथा नजर ना हचा तू आखो से मेरे करू क्या बताओ सजन मेरे नचले चमा चम मान जाना रे हाथों में तेरे हाथी लेकर जाना रे नचले या रह ये खेना है मेरा चुनिया क्या कहेगी ना उसकी परवा मान भी था झाँ जाल कर फिर नचले जाना आथ न लगा, जद बात न पढ़ा, ना इथर उथर जाकर तू तो कर शर चिंता न कर रे, चल बागों में चले, आहिले दोले नकर भरे कतम उठा के अब तू न और सता राजा मुझे, मन में जो जोत जले वो ना बुझे ना हो जाए धोका, तू चल पाके ना जा, ना चिंता तू कर राचा, तू लिया बैंड बाचा होगा अब ढूम धाम, होगा मिलन रे, ये होगा जरूर होगा कुछ भी तू कर ले त्यार की रंग से तू भर दिया फिरे, बिठरा ना बनो और अपना बना ले नाच रे आरा, तू लेने दे मजा, दिल की बाते कहने को तुझे पुकारा ए साथ निभानो, ये कहना है मेरा, दुनिया क्या कहेगी ना उसकी परवा तेजा, तेजा, तुम ठीक हो ना, आज पहरें से सरेब्रेशन है, अब नहीं आएंगे क्या, चलिया चलिया से तयार हो चाहिए, आज ही है तुमारा फंक्शन, आज तो मुझे जरूरी काम है, सारी, अगर मेरे जारी होती तो वो जरूर आते ना कार दिनों में तमिल लाडू के लिए अध्यार आने वाले हैं, मिर्ची मलेया के पास ट्रक भेजना होगा, पर्मिट निकाला क्या, पर्मिट तयार है, अभी आता हो, प्रीक है, ए, कौन है वहाँ, लाइट के समन बंद करी, के लिएट के मुबाइल बंद करते हैं, ए, मंदे मातरम बंद कर रेगले कहते हो, तुम कैसे इंडियन हो, टेज वोई, तेश भक्ति का टाइम नहीं है, तुम्हों इसे बंद नहीं किया, तो लो हमारा जणागळ मंद कर देंगी, झाल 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 पुलारों से तुम्हारे क्या संबन्द है वो कहां ने मुझे पता नहीं तो वहां क्या कर रहे थे ट्रक भारे पे लेने की बाद्ध पुलेट बाश्या के बारे में पुष्टाश करने हैं वो सब बात में करना है आज पेरेंट्स टे है मैं चीप गेस्ट हूँ तुम्हारे भाएं कर बट से बिट करने वाला है पुष्टाश छोड़ो तुम भी यहां आजाओ लेकिन सर यह मुग खोलने ही वाला है सर वो क्या बोलेगा कोई जूठी इंफोर्मेशन देदेगा जो लेकर हम पूरे शहर में घुमेंगे देखो मैं परिवार के लिए भी थोड़ा समय निकालना चाहिए तुम यहां तुरुंत हो जाओ अभी पैंसी डेस कॉम्टेशन शुरू होने वाला है इस कॉम्टेशन में भाग लेने वाले सारे बच्चे स्टेज पर आ जाए आप सब लोग जिसके इंतजार कर रहे है वो है टैलेंट कॉम्टेशन इस कॉम्टेशन में एक-एक स्टुडेन को एक मिनिट का समय मिलेगा एक-एक छात्र जाकर उन पर्शियों मैंसे एक पर्ची निकालकर उसे वही करना होगा मास्टर दीपक थर्ड स्टेंडर्ड भगवान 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 टेक इट पूजा मेरी मा रोज पूजा करती है आप सबको पता है वो क्यों रोज पूजा करती है उनको बहुत सारा धन दौलत मिले इसलिए पूजा जब मम्मी घर पर नहीं होती तो बाजु वाली पूजा अंटी से डैटी बाते करते हैं मेरी गर्फरेंड का नाम भी पूजा है वो हमेशा मेरे जेब से चॉकले चूराती रहती है उसके जैरी पूलिस में है पोग पेठे है बस थैंक यू नेक्स्ट मास्टर तेजा फिफ्थ स्टेंडर्ड पिताजी पिताजी तेजा कम ओन पिताजी I am sorry पिताजी पिताजी प्यारबाटने वाले पिताजी तुम्हारे आसों को अपना समझने वाले पिता जी है, तुम्हारे खुशों को अपनी खुशी समझने वाले पिता जी है, तुम्हारे भविश्य को अपना भविश्य समझने वाले पिता जी है, तुम्हारे जिंदगी को अपनी जिंदगी समझने वाले पिता जी है, तुम्ह मैं का अगना जहा संभाजनी वाल्य defect पर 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 वेरी गुट मेरे बेटी, तुमने बहुत अच्छा बुला Gummy ass, well done, well done Very good Thank you आजके कालेक्राम कीजिट, बेजिए पिशिद दुर्गापृसाद जी को पूटेश पर आने कीये देवेदत जी दादाजी, दादाजी, क्या हुआ दादाजी इनहीं हॉस्पिटल नेकर चलो दादाजी क्या हुआ आप, जीट फुया बखरो में रहाइं वहाँ जालू जरो जरो करना है नहीं जरो नहीं जरो यृप नमस्ते सर नहीं वाइस है अब ठीक है नथे निद्थे पेपर में जब भी ये नियूज देखते हैं देखते ही उन्हें टेंचन होने लगता है सर वन मेट करीम प्लीज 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 अर उसके बाद प्लुकरे सर हमने वेक्टोरिया पैलेस पर रेट डाल कर जो अस्त्र पकड़े थे वो गुम गये क्या गुम गया हाँ सर लेकिन एक सुराग मिल गया है सर वन मेट सर हमने विक्टोरिया पैलेस जो सामाज जब्त किया था वो गोदाम से चोरी हो गया है यह कैसे धार्त इतने सारे गार्ट सोने के बाजोद अस्तर कैसे चाहिए तो समझ में नहीं आ रहा है मैं खुछ जा के देखता हूं सर नो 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 वह समय बाद में देख लूँगा प्लेस टेक केर आफ यह फादर ओके ओके सर करीम सर मैं जो कह रहा हूं वो ध्यान से सुनो ओके सर हुआ है और पंवओर मत ड्रभका ए जखब सकतुरू है ऑना यहां यह सब क्या हो रहा है ड्योटी कर रहे हो या सो रहे हो जमेदानी समझते हो या नहीं अगर ये अस्तातंगवादियों के हाथ लग गए तो अगर ग्री मंत्री मस्तित पुछेंगे तो क्या जवाब दूँगा मैं तुम लोगों को शर्ब आने चाहिए हमारी इस दमाज इसके बावजोद अब इसे चोरी हो गए कोई जवाब है इसका नहीं मेरी एक बात ध्यान से सुनो आगे से हर आपनी अप्री डूटी से मैदारी से करेगा इसके लिए तो मेरा ख़गिया है आई बात तमझ में करेन इसका प्रॉल्लम यह गया? करीम, इसका चेक अप कराओ पॉनिश्मेंट, पॉनिश्मेंट शटा इसे यहां से लेकर जाओ, सुना नहीं इसे लेकर जाओ हाँ सर, सच में इससे कोई पाबलम है, चेक करवाता है सर, सर आपका सोचना बिल्कु सही था, लेकिन डीजीपी पे क्यों शक किया? इंट्रोगेशन के समय जब बुलेट बाशा सज बोलने वाला था, उसी समय डीजीपी का फोन आया था उनका नाम सुनते ही बाश्या हज पड़ा था, तब पहली बाश्यक हुआ था डीजीपी ने पूछता छोड़कर जब मुझे फंक्शन में आने के लिए कहा, तब दूसरी बार शक हुआ फंक्शन में मेरे पिताजी को चटकर आयों वो गिर गए, अस्पताल में भी पिताजी डीजीपी को देखकर टेंशन में आ गए, मुझे ये समझ में नहीं आया, मेरे पिताजी ने डीजीपी को पहली बार नहीं देखा था, करीब what you think? डीजीपी और आपके पिताजी के बीच कुछ तो हुआ ही होगा, मेभी कुछ कहना चाहते थी, पर कहने ही पाए One more, one more, I need one more confirmation That's 2.3 Two more, Two more, अप्के आ सुट्रेomy पिताजी इर्लिक कर बादाए लेखे ब्राजी कोशिश किजिए भाईया के मौत के पीछे डिजी भी काई हाथ है ना सिद्धू, सिद्धू, क्या हुआ बाभी सिद्धू देशा को किन्यप कर लिए है किसने बता है बीजी भी ने बीजी भी कहा है बीजी भी कहा है सिद्धार्थ मुझे मैसल मिला है हमने जब आशा को गिरिफ्तार किया है उसे छोड़ेंगे तो वो तेजा को छोड़ेंगे हम बाशा को कैसे छोड़ सकते हैं सर क्या कह रहे हैं तू अपने इस तेजा सिद्धार्थ तुम्हें बाशा प्यारा है बिल्कुल सही सिध्दार्त हम बलट बार्शा को आज नहीं तो कल फिर पकड़ सकते हैं हम नहीं मानेंगे तो वो लोग बच्चे की जान ले लेंगे सर हम लोग एक जान की चिन्ता करेंगे तो वो लोग 10 लाग जाने लेंगे सिध्दो! तुमारा दिमाग खराब हो गया जो मेरा बेटा मर गया उसे नहीं ला सके, कम से कम इसे तो वापस लाओ आप रोकी, सिदार्थ, तुमसे बड़ा ओफिसर होने के नाते, मैं तुमसे कह रहा हूँ बाश्चा को उन लोग को सौपकर बच्चे को छुड़ा कर लाओ, समझ गए? सुनो सिदू सुनो एमմे साए, एको तुमसे नहींएぎ, जयदे बचकपडम! जयदे ड़एमाद् gemeinsam! जयदे बचकपडम! जयदे बचकपडम! सर, हम लोग तयार हैं जरूरी है, करने होगा ओके सर मैं जब चाहिए जाट्चो बच्छानो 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 अब ध्यान से मेरी बाथ सुन उ मैं तुम्हें एक, दो, और तीन कहके जाने के लिए कहूंगा, मेरी तीसरी उंगली दिखाते ही शूट कर देना, ठीक है, वो लोगा वा रहा है, तुम छुप जाओ, रिडी, ए तेजा, ये क्या कर रहे हो, अरी ये नकली बंदुग नहीं है, ये सही पे बोली निकलाएगी, तुम छोट जाओ, प्रेमयो Chardi, आ know को कर दो, ये सही लेता ही नही है, ये जिएक आहा करें तुम छेएगी, पात्मा केरो धिक हू। ़ंटार दुरी टुर्ड़रा सालजती हैं का ये लार छोक हां बालार एार ठाकर छिमी झाल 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 चल मानी चाहिए तुम लोगं को ये नहीं करना चाहिए था मैंने जो कहा था वो तुमने नहीं किया देखा तुमारी वज़े से कितनी जाने चली गई ये क्या सर ये सब लोग डिथ वारेंट वाले क्रिमिनल हैं उनके मरने से हमें खुश होना चाहिए शुट अप आज उन ल अगर को मंत्री या उसका बेटा किटने फो जाए तो विल यू बे रिस्पॉंसबल ओके फिर्चर में विदाओट मैं नोटिस विदाओट मैं यॉडर डॉंट दू अनिधिंग जाओ यहां से यह सर्थ अधिशन डिजीपी दुर्गापरसाद एक नंबर पर दिन में कम से कम दस बार फोन करता है से यह फोन नंबर तमिल आडू के रामेश्वरम से है सर दो दिन के बाद एक बड़ा कंसाइंड में रामेश्वरम आने वाला है हमें ऐसा पता चला है अपना फोन दो सर नंबर बोलो 04573 1277 1277 हलो कौन बोलगा है साब नौकल हो क्या है साब है वहाँ एक मिनट साब देता हूं साब ने पर अब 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 कुछ अब कुछ हलो के वी साइब सन्गीत की रियाज में बैठे है कोई आट जिन मेसेज है तो बोले इन उनको कह दूंगा हलो हलो, हैं, पता नहीं किसका पोन है हम लोग जिनका सामना करने वाले हैं, वो मामूली लोग नहीं है, सर वो देश के इजददार कलाकार है ऐसे में, उसे स्टेट की पुलिस से भी हमें मदद ले नहीं पड़ेगी हमें तमिल नाडू में रामिश्वरम जाना होगा उस राज से हमें हेल्प मिलेगी या नहीं, पता नहीं एक शिप भरकर हथियार ला रहे हैं, तो वो लोग पुरी तयारी से होंगे, सर सर, यह उप्रेशन सफल होने पर हम सरकार को पुरी तरह बिश्वास दिला पाएंगे हम, हम यहाँ छे लोग हैं यह वही हालाथ हैं जैसे क्यूबा जैसा छोटा देश जाकर अमेरिका से लड़ने लगे हमारी जीत होगी यह नहीं, पता नहीं दोस्तो यहाँ पर हार के संभावना ही सबसे ज्यादा है, फिर भी जीतने के एक छोटी सी उमीद तो है, कितने लोग जिन्दा लोटकर वापस आप आएंगे, पता नहीं मैं फैसला तुम पर छोड़ता हूं दोस्तों, आना चाहो तो आओ नहीं तुमात आओ, तुम्हारी मर्जी सरफ, दोखना मत माते, माते, माते जहां कि वापस आता हूं ऐसा मत बूलो, क्योंकि जो जाता है, वो वापस नहीं आता इस घर में तो मैं ही हो, सबको सभालने का बोच, मुझ पर मट डालो कि वापस आता हूं जहाँ हाँ हुआ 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 है जान जारे... हमसे प्यारे झुट ब्लारे झुट फकडेंगे सज़ारे मेरे प्यार, मेरे जान जारे... जान जारे.. जानने जाए उपर नीचे रस्ता मेरा सबसे गहरा नाता ले जा मेरा दिल ये राजा उसके बाद क्या होगा इस दिल का सोदा परना खेमत पूरा दे परना नजर लगके रहाए ताम हो गया लहना फिर लोगका छुप क्यों है राजा सब लेके आई तू आजा अकले बखे तिस सोच महतर आए ले भुरने हम तेरे अब सारे ना लपडा कोई न करना कोई छगडा कभे न करना ना प्यार में बचके जातो तुझे से दिल हारी चुकी हो हमें सब है पता जो चलता यहां हर हां जाने जाएगे जाने जाएगे सब हार, सब हार ये दिल को तुम ही समखालो इसमें क्या है तुम जानो इसके बीना क्या होगा बोला राजा क्या करनो आओ में मुझे फरलो ना बना लो मुझे जाने जाओ चाहोगे क्या मेरी बना बूलो इरादा है क्या अरे जोग छाए है मस्ती तब साचन क्या है सजना अरे सुनते चलाओ सब के कहान त्यार है दम भर ले हाए सर गंदे जा प्यार है जने आँगे क्या क्या वावे सब कुछ तो तो दिखना जाओ अंजाम तो है अंदे की हर रिष्टे ना पे भूल जाओ सब छोपा लो तुछ ना बोलो अरे हाँ जन जारे जन जारे जन जारे हमसे प्यारे जूच बलनारे जूच पतरेंगे सजनारे दिर प्यार में जन जारे जन जारे जन जारे सब्सक्राव सलिया जारे जन जारे लो आरे जन जारे चुछ ठाहिंज की हमसे की हमसे में कि लड़ते बना कि फिर ला यंस कि लुप संस fly eh कि अ अब्चा स्थासलूक wojew भnd ुड़ते वोज़ते हु़ है ये दो मिल्टा गास Hz झाल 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 जाल पोलीस बाल आ रहे यहां से निकाल चलिये जाल भानी चलो आगे बलो यह सर ऐसर पाट जाओ यह सर भवानी, तमिलनाडू पुलिस को इंफॉर्म क्या, ओके सर, आते ही मुझे बताना, ओके सर, रवीब, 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 वो उस आदमे को लेकर रहो, जिस सर, रवीब, तब कवार करो, ओके सर, रवीब, संभाल के, विर्घ लकश में प् daया समय के वार से अज करो लवीब, चिर रवीब, प्डह करो। मिस्टर केवी, तुम्हें मिर्ची मलाईया और डीजीपी को आतंकवादी गदिविधियों के लिए गिरफतार किया जाता है, तुम्हारे पास बजने का कोई रास्ता नहीं है, सब लोग सरेंडर कर दो, सिदास्त, ये तुम क्या कह रहे हो, गिरफतार करने के लिए तुम्हा नहीं लगा सकते हो, बड़ा आदमी है या बुरा आदमी, ये मुझे नहीं मालूम, ये यहां क्यों आया है वो भी नहीं मालूम, मिश्टर दुर्गा परसाथ, मैं तुम्हारे बारे में जानता हूँ, तुम जब वाइसेग में थे आतंकवादियों से तुम्हारे संबंद का चीफ हो, कमिलाडू सरकार को बता के, डीजीपी के हक से आया हूँ, तो मुझे गरफ्तार नहीं कर सकते, सर ये लोग ऐसे बाते करके टाइम खराब करेंगे, फोर्स आने से पहले इनका कुछ करना ही होगा, मिर्ची मलाया और डीजीपी को अरेस कर सकते हैं, पर केवी को गरफ्तार का निगले सबूत नहीं है, सबूत नहीं है, तो क्या हुआ, इन सब का इंकाउंटर कर देंगे, इनका इंकाउंटर करके शहीद मत बनाओ, सर, फोर्स आ रही है, अपनी गंदो, अपनी गंदो, सिधार्थ, आखरी बार कह रहा हूँ, कानून की नजर में तुम कानून को बार्जू में रखो, कानून की बात करने के लिए तुम्हारा सिंदा रहना जरूरी है, सर, सर्विस के दारान की गई तुमारी गल्तिया सुधारने का आखरी मौका दे रहा हूँ, इस केवी की मैं और मेरा देश बहुत इज्ज़त करते थे, समान देते थे, इसक अगर सिंदा रहना चाहते हो, तुमार डालो, सर, फोर्स आ रही है, चल्दी करो तुर्गा प्रसाथ, फोर्स पहुचने वाली है, अगर फोर्स आ गई तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, ये लो, बंदूख, ए टीज़ी पी, बागल हो गयो क्या, तुम मरोगे तो दूसरा मुझे कोई दिक्टर नहीं, मेरा खाकर मुझे ही मरोगे, तुम जैसे गंदार को जीने का कोई हट नहीं है, मलाया, खतम कर तो इसे, चैची मलाया, ये इनका आपस का मामला है, तुम बीच में मत बोलो, मेरी बात मानोगे तो मैं तुमें छोड़ दूगा, अपना टाइम अच्छा, इनका टाइम खराब है, अधियार निजे करो, सिदर्थ, ये मिर्शी मलाया और उसके क्या के तुमें कितनी बार मानना चाहा तो सिर्फ मैंने उन्हें लोका, अभी इसे सरकारी गवाब बना कर मुझे मानने के लिए कह रहे हो, देखो सिदर्थ, ये सही नहीं है जो पार्व गवाब ओुमें लोका तो सिर्फ मैंने का तुमें के ये समया तुमें। हाँ हाँ क्या खेल खेला सिद्धात मीठी मीठी बाते करके आखिर तुमने मुझे फसाई दिया हाँ मुझे अरेस्ट करने के लिए तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं था इसलिए पिस्टल दे दिया सिद्धात असल मुझरम तो तुम हो वुझे एक गंदी मुझे जिल्ण कहते हो कि तुमने हजारों गंद सप्लाइए करके कितनों को मुझरम बना दिया है किसी दियाकी की उसके बने माता पिता ने आत्मात्या कर ली वो गलती करनेवाला हिंदू था इसलिए तम हंदू साधी को DAVID यह मेरेके साथ हुआ अन्या यह नहीं इस देश के अंगिनत मुसल्मानों के साथ हो रहा है बहुत दिनों से हो रहा है कहा हुआ अन्या है आंध्रप्रदेश में कृष्णा गुंटूर नहरूल हलप करनल चितूर और अनदपुर जहां चाहे देख लो तुम हर जग है मुसल्मानों को अपने सगों की तरह साथ देकर समालने वाले लोग तुमें हिंदू ही मिलेंगे एक आंध्रा ही नहीं पूरे पूरा देश मनत मांगता है तीन बार इस देश का देश मुसल्मान रहा हा है कि इस देश के जंडे में नारंगी रंग हिंदुओं के लिए सफे रंग क्रिश्चन के लिए हरा रंग मुसल्मानों के लिए होता है हमने इस तरह का जन्ना बनाया है समझे की नहीं तोरम रहती है और तुमने शबनम को भी बद्नाम कर दिया है तुम जानते क्या हो मुसल्मानों को इस देश से जब निकाला गया था उन जख्मों को हम अब तक नहीं भुला पाए हैं आने वाली पीरियों को भी पता चले इसलिए हमने ये बंदोग उठाई अपने कौम के खतिर क्या बात कर रहे हो इस देश के जब दो हिस्से हुए थे तो यहां किसी ने खुशियां नहीं मनाई थी जो घटना गुजर गई उसे भूलने की कोशिश की पर तुम्हारी तरह अपने जख्मों को बार बार कुरित कर उसमें नमक नहीं डाला तुम्हारी गन से निकलने वाली पूली जात धर्म देकर किसी की जान नहीं लेती पुनी कूलियों से मुसल्मान लोग भी मर रहे हैं तुम्हारी इन हरकतों की वज़े से देश भक्त मुसल्मानों को भी सर जोकाना पड़ता है तुम जैसे लोग मिर्ची मलया जैसे देश द्रोहियों का साथ देकर इस वहारी तरह आठंक वादी नहीं बना पुलिस बनकर तुम्हें गरफतार करने आया हूं करीम सर गराफतार कर लो कि अधार कि अधार सब का खुन लाल होने पर उसका ग्रूप एक नहीं होता जुबान एक होने से बोली एक नहीं होती मेरे माता पिता के आत्मा की शांती के लिए यह जंग मैंने शुरू की थी यह नहीं रुखना चाहिए फिर से जनम लूंगा दुबारा वापस आउंगा यह जंग जाने रहेगी हुग अंतर राश्ट्री तरजपर भारती संगीत को पहचान दिलाने वाले केवी यादिकादर वली ने रामिश्वरम में आत्मात्या कर ली है उनकी मौत की खबर से उनके देश भर के सारे प्रशन तक शोप मना रही है इतने बड़े कलाकार देश्ट्रोई हो सकते हैं यकीन नहीं होता कलाकार भी इंसानी होते हैं इंसानों में अच्छी बुधे दोनों लोग होते हैं सर में शेर के बाहर बस को लूटा है बीस लोग मारे गए हैं इस बार लुडेरों ने नया स्थरोग अस्तेमाल किया है तुमारे पिस्चल होती, कम से कम तुमारे जट रहने का मौका तुलता?